दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें तो कि हम लागते रते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवाल आपके लिए बहुत सारे वीडियो यूटूब पे देखे हूं लेकिन उन वीडियो में आपको पूरी जनकारी नहीं गी और आपके मन में कितने सवाल अदूरे होंगे इस वीडियो में आपके उनी सवालों को पूरा करने की कोसिस करें इसलिए अगर आप पेपर कप बिजनेस चाहते हैं तो प्लीज गुडियो पे लास्त तक बने लिए और अगर फिर भी कोई सवाल अदूरा रह जाता है तो आप कमेंट करके भी पूर सकते हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पेपर कप का ज्यादा तब इस अमाल चाय सूप और जूस की दुकानों पे पाटी कमपटिशन कैसा है पेपर कप का साइट 40 अमिल से 6 अमिल तक होता है और आपको पहले ही डिसाइड करना होगा इस तरह और किस साइज के कप की डिमांड आपके एरिया में सबसे ज्यादा एक्जामपल के लिए जैसे आइसक्री में ज्यादा तर 40 अमिल से 300 अमिल तक कप जाएगी और जब आप मसीन का ओडर करेंगी तो आप अपनी जुरुत के हिसाब से मसीन सप्लियर से मसीन और मसीन का मोल्ड और कर सकते हैं दूस्तों गर बात करें रॉव मेट्रियल्स तो पेपर को क्लिए पी कोटेट पेपर सीट की जड़ो तो यह अलग-अलग GSM में आत पहला जिससे कप त्यार होती है और दूसरा जो कप के बॉटम में लगता और आपको यह दूनों तरह के पेपर एक ही सप्लायर के पास में जाएंगी ब्लैंक के लिए जो पेपर लगता है उसका प्राइस असी से नपर रूपीज पर केजी तक उतार और वही बॉटम का प् की मैनिफाक्चरिंग शुरूती है पेपर करके डिजाइन से पहले हम कस्टमर का डिजाइन त्यार करते हैं और डिजाइन बनाने के बाद प्रिंटिंग प्लेट त्यार की जाती है जिसे मसीन रोमर में चिपका के डिजाइन की प्रिंटिंग की जाती है प्लेट को नौलेज होती है इसलिए कप की प्रिंटिंग क्वालिटी भी अच्छी रही और इस काम के लिए उपड़ सीप चार्ज करते हैं दोस्तों प्रिंटिंग के बाद प्रिंटेट सीट को डाइक ट्रीटिंग मसीन के जड़ी एक काट लिया जाता है और जब सीप कट जाती है तो ब्लैंग करते हैं और फिर इन ही ब्लैंग का यूज किया जाता है पेपर कप को बनाने दोस्तों डाइब पंचिंग मसीन आपको अलगा प्रोड़क्शन कैपसिटी के साथ अलगा प्राइस में बिल जाए और इस मसीन का प्राइज डाइल एकसस नो अलाग रुपे तक होता दोस्तों मार्केट में यह मसीन अलगवा साइज और प्रोडुक्शन कैपसिटी के साथ उप्लाइब जैसे 20 इंच इन्च, 22 इंच, 25 इंच इन्च, 32 इंच, 32 इंच, 32 इंच, 42 इंच, या 42 इंच, 32 इंच, और मारकेट में जो मसीन है वो एक घंटा में 800 बार पंच करने से ल दोस्तों पंची मसीन से निकले ब्लैंक के जड़ी है, पेपर कप मसीन दोरा पेपर कप की मनिफैक्चिरिंग की जाती है, दोस्तों गर बात करें पोड़क्शन कैप सिटी की, तो नौर्मत ये एक पेपर कप की मसीन एक घंटे में 2000 से 4000 का पोड़क्शन करती है, जो मसीन की प इस्यादी आपके पास प्राब्लम्स Kar belongs बिए हैं तो जल्दी आपका प्रॉब्लम जौफ़ पर देगो और आपका प्राफिट मार्जीन मेंटेन रहे हैं दोस्तों प्रोड़क्शन के बाद आप प्लास्टिक पन्य या क्रुगर्टिट बॉक्स का यूज कर सकते हैं कब क्यों पैकेजिंग के लिए और कोसिस करेंगी प्लास्टिक पन्य की थिखनेस का हूँ ताकि आप प्लास्टिक पन्य खरीते हैं वक्त अगर आप पर केजित ज चलिए दूस्तों बाग करने हैं profit margin की अगर आप 75 ml के कप त्यार करते हैं तो एक केजी material में आप 660 कप त्यार कर सकते हैं और जिसकी cost लगवा 97 रुपीज के आसपास आती है पेपर और बॉटम को मिला जिसमें पेपर 70% और बॉटम 30% होता है और इस हिसाब से आपके एक कप क production cost 14 पैसे के आसपास आती है जो थोड़ा कम और जड़ा भी हो सकता है raw material के price के इसाब से या दूसरे factor से और other expense जोड़ने के बाद जैसे electricity, labor charge, transportation पर कप की cost 21-22 पैसे पर अप हो जाती है और जिससे आप 5-10 पैसे पर कप के profit margin के साथ आगे बीज सकते हैं market competition के इसाब से और अ और उसी हिसाब से आप अपना profit margin में टेख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अफ्लोट किये जाएंगे उसकी सुचना आपको दोस्तो इस बुडियो में इतना है मुइट करता हूं कि अपनी बुडियो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आइडियास पूचे सब्सक्राइब कर लें आपके पूच्छ